तो एलो माई डियर स्टूडेंट्स जैसे के गुड न्यूज आ चुका आपको पता चल गया होगा कि आपके एक्जाम स्टार्ट होने वाले एंदे एक्जाम सार्टिंग फ्रॉम मार्च डिफरेंट एक्जाम के डेट्स यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ के टी भी है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के डाउट है कुछ लोगों के फैमिली फंक्शन होते हैं तो उनको बुकिंग करना होता है बहार अगर फंक्शन होगा तो फॉर देट्स के इंपॉर्टंट डेट कौन सा है वह ने बहुत सभी एक्जाम के डेट में इसमें इंपॉर्टंट डेट में खाली टी वा इंपे डिसकस करने वालोग तो सबसे पहला आप लोग यह देख सकते हो टी वाई भी कॉम सेम सिक्स यह रेगुलर एक्जाम है रे तो यह सेम शेडूल आपके लिए भी होगा 22nd मार्च से यस नेक्स्ट मन्स से आपका एक्जम चलो हो जाएगा और रेगुलर सेमिस्टर 60 वाय विकॉम 22 मार्च नॉर्मली जो एप्रिल में होता तो अभी 22 मार्च को होने वाला है यू टू वेरियस रिजन्स इलेक्शन्स भी आने वाल है तो 22nd मार्च इसका डीटेल टाइम टेबल भी आ चुका है उसका मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा आपके लिए ठीक है उसके बाद अगला जो आप लोग देख सकते हो विए खाट कर मतलब ती उबीकॉम का सिथ सेम रेग्यूलर और विए का सेम का केटी यह एक साथ स्टार्ट हो रहे है उसके बाद बैफ में अगर आप हो तो बैफ Northeast का यद numéro सेम का केटी 22 मार्च से होगा ठीक है उसका भी डिटेल टाइमटेबल कुछी दिन में आ जाएगा हम लोग अपने यूट्यूब चैनल पे शेयर करेंगे थोड़ा ध्यान से देखना बहुत से बच्चे देखते नहीं 6M regular TYB.com starting from 22nd March and BBI उसके बाद BAP उसके बाद BMS भी आएगा आगे उनको जो 25M में केटी लगाए बच्चो को केटी का पेपर होने वाला है on 22nd March उसके बाद अगला जो है BMS का 22 March को केटी पाच्वे सेमिस्टर का यह ध्यान में रखना है ठीक है अभी मैंने डिसकस किया था उसके बाद TYB.com सेमिस्टर 5 का केटी है अभी है सेमिस्टर 5 का केटी इसका मतलब TYB.com 6M पहले होगा मार्च में और उसका केटी होगा एपरिल में तो अगर आपको 25M में केटी लगा है तो उसका एक्जाम स्टार्ट होगा फ्रॉम 15 एपरिल ठीक है TYB.com सेम फाई 80 केटी 15 एपरिल उसके बाद BBI में अगर आप हो अगर आप BFF में हो अगर आप BMS में हो तो आपका रेगुलर 6 सेमिस्टर का चटे सेमिस्टर का एक्जाम स्टार्ट होने वाला है 15 एपरिल मतलब इनों ने ऐसा स्वाइप किये ठीक है जब TYB.com का 6M होगा तभी TYBAF, TYBBI, TYBMS का 80-80 होगा 5 सेम का और जब TYB.com का 80-80 होगा 5 सेम का तो BBI, BMS और BFF का 6 सेम होगा रेगुलर का 15 एपरिल से तो यह ध्यान में रखना ठीक है शेडूल वगर डिसकस किया आप देख सकते हो स्क्रीन पे ठीक है पॉसिबल हुआ तो इसका एक PDF का ओफिशल वेबसाइड का लिंक भी में डाल दूँगा और इट्स ऑफिशल शेडूल ओके 8 फेबरिवारी को रिलीज हुआ था थोड़ा लेट उनों ने अप्लोड किया मेभी डू टू सम एप्रूवल्स बट देट्स आपको पता चल चुक है 22 मार्च इस देट फोर टीवाइबी कॉम और रेगुलर और शिक्सेम रेगुलर फोर बाप बीबी और बीमस इस फिप्टीन्थ ऑफ एप्रिल सो बी रेडी पढ़ाई वगरा करना चलू करो टाइम पस मत करो टाइम पस करने का टाइम जा चुक है और अगर अभी पढ़ा ही नहीं किया तो जिन्देगी बार टाइम पस ही करना पड़ेगा ओके सो बापको कुछ डाउट्स रहेंगे आपको कुछ शेर करना होगा पूच्छना होगा कोई वीडियो चाहिए आपको रिगार्डेग अनी पर्टिकुलर टोपिक तो आपको यू पास्क शुआ आपको शुआ आपको यू पास्क शुआ सेंड शॉआ मेसेजेश पामें लिख सकते हो औके आपको यू पीप फॉलोओए एंटिप समटीग बागवे सर्सन्दीप कॉमर्स classes. Thank you so much.